फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप बनाती हुई नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को हम चेक करें तो यहाँ पर मीडियम लेंथ में इनकी फिंगर्स, सभी फिंगर्स के ऊपर बिल्कुल सीधी खड़ी रेखाएं नजर आ रही हैं, जो बहुत ही बारीक रेखाएं हैं। कुछ इस तरह की सीधी खड़ी रेखाएं लगभग इनके सभी फिंगर्स के लोअर फैलेंजेस के ऊपर क्लियरली नजर आ रही हैं, जो इंडिकेट करती हैं एक बहुत ही मिलनसार टाइप की नेचर को। उसके साथ साथ कुछ आड़ी रेखाएं भी हैं। इस तरह की आड़ी रेखाएं अगर बहुत ज्यादा हो तो नेटिव की नेचर थोड़ी अग्रेसिव भी हो सकती है, लेकिन यहाँ पर बहुत ज्यादा रेखाएं तो नहीं है, लेकिन कुछ हल्का प्रभाव इन रेखाओं का भी रहता है। और अगर हम बात करें फिंगर्स की थिकनेस की, तो यहां से आप देख सकते हैं फिंगर्स काफी थिक हैं, जो बहुत अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को इंडिकेट करती हैं। और अगर हम बात करते हैं इनकी फिंगर्स की लंबाई की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर की जो लंबाई है इनकी इंडेक्स फिंगर के लगभग इक्वल नजर आ रही है। बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है दोनों फिंगर्स में। सूर्य फिंगर थोड़ी सी ज्यादा लंबाई में है, लेकिन इस फिंगर का लेंथ में होना बहुत ही अच्छा माना जाता है। यह फिंगर जितनी ज्यादा लेंथ में उतनी अच्छी क्रिएटिविटी नेटिव के भीतर रहती है। सूर्य फिंगर अगर लंबाई में हो तो ऐसे व्यक्ति का सोशल सर्कल बहुत अच्छा रहता है, क्रिएटिव एंड आर्टिस्टिक टाइप की नेचर व्यक्ति की रहती है। और अगर हम बात करें इंडेक्स फिंगर यानी कि बृहस्पति फिंगर की, अगर यह फिंगर स्ट्रांग हो, थिकनेस में अच्छी हो और लंबाई में भी अच्छी हो, तो नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज बहुत अच्छी होती हैं। यहाँ पर मीडियम साइज की फिंगर है तो लीडरशिप क्वालिटीज मीडियम लेवल की रहेंगी, लेकिन थिकनेस बहुत अच्छी है इस फिंगर की, जिस वजह से काफी नॉलेजेबल टाइप की पर्सनैलिटी इनकी मैं यहाँ पर देख पा रहा हूं। बात करते हैं कि शनि फिंगर की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शनि फिंगर में किसी तरह की कोई कमी नजर नहीं आ रही। बेशक इनका शनि माउंट बिल्कुल फ्लैट है, लेकिन शनि फिंगर की लंबाई काफी अच्छी है। यह फिंगर थिकनेस में भी अच्छी नजर आ रही है, जिस वजह से एक हार्ड वर्किंग टाइप की पर्सनैलिटी इनकी रहेगी। ऐसे व्यक्ति अपनी हार्ड वर्किंग और डिसिप्लिन टाइप की नेचर की वजह से लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस पाने में कामयाब रहते हैं। बात करते हैं इनकी मरकरी फिंगर की, यहाँ पर आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर थोड़ी सी लो सेट जरूर है, लेकिन यह फिंगर इनके सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक पहुँच रही है, जिसकी वजह से काफी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स इनके यहाँ पर नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी स्ट्रांग रहता है, जिनकी यह फिंगर अच्छी लेंथ में और खास तौर पर सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक यह फिंगर पहुँच रही हो तो ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन और कैलकुलेशंस करने की कैपेबिलिटी भी काफी अच्छी रहती है। ओवरऑल काफी पॉजिटिव फिंगर्स नजर आ रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इन फिंगर्स के बीच में बिल्कुल भी गैप्स नजर नहीं आ रहे। इस तरह की फिंगर्स होने की वजह से नेटिव की जो मनी मैनेजमेंट है वो बहुत अच्छी रहती है। ऐसा व्यक्ति धन की अहमियत को समझता है और अपनी अपने धन को किस तरह से मैनेज करना है, किस तरह से स्पेंड करना है या इन्वेस्ट करना है, उसकी काफी अच्छी जानकारी रखता है। तो यहाँ तक हमने देखा इनकी फिंगर्स को। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को और इनकी रेखाओं को भी। तो अगर मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनका Surya mount, Shani mount and Guru mount, ये तीनों माउंट्स काफी अच्छी स्पेस पा रहे हैं। मरकरी माउंट यहाँ पर हल्का सा लो सेट हो रहा है, आप देख सकते हैं। मरकरी माउंट का लो सेट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की नेचर थोड़ी सी शाई रह सकती है और जिसको हम इंट्रोवर्ट टाइप की नेचर कहते हैं, कुछ ऐसी नेचर रहने की संभावना है। लेकिन ओवरऑल बिजनेस एक्यूमेन इनका काफी अच्छा रहने वाला है, क्योंकि उसके लिए मरकरी रेखा इनके हाथ में मौजूद है। आपको दिखाना चाहूँगा, बेशक बहुत ही बारीक मरकरी लाइन इनके हाथ में है, लेकिन यहाँ पर आपको इस साइज की रेखा नजर आएगी, बहुत ही बारीक सी एक रेखा। इस तरह की रेखा अगर हाथ में मौजूद हो तो नेटिव बिजनेस के जरिए भी काफी अच्छा धन कमा पाने में सक्षम रहता है। उसके अलावा आपको यहाँ पर बहुत ही बारीक चार खड़ी रेखाएँ नजर आएँगी। ऐसी रेखाओं को हम हीलिंग लाइंस का नाम देते हैं। मरकरी माउंट के ऊपर ऐसी रेखाएँ अगर खड़ी रेखाएँ मौजूद हों तो ऐसे व्यक्ति के भीतर दूसरों को हील करने की कैपेबिलिटी रहती है। ऐसे व्यक्ति अपने शब्दों से, अपने कर्मों से या अपनी सलाह या कंसल्टेशन से दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत रखते हैं। तो कुछ इस तरह की क्वालिटीज इनके भीतर नजर आ रही हैं इनके मरकरी माउंट के जरिए, जो बेशक लो सेट है लेकिन फिर भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स देने में कैपेबल रहेगा। बात करते हैं इनके सूर्य माउंट की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो सूर्य माउंट है काफी अच्छी स्पेस इस माउंट को मिल पा रही है, लेकिन बहुत ज्यादा लंबी सूर्य रेखा का अभाव यहाँ पर नजर आ रहा है। यह जो माउंट है आप देख सकते हैं, इस माउंट को हम बहुत ज्यादा उभरा हुआ माउंट तो नहीं कहेंगे, लेकिन अगर हम बात करें इस माउंट के ऊपर बनने वाली रेखाओं की, तो आपको यहाँ से एक रेखा चलती नजर आएगी, लेकिन आगे बीच में एक ब्रेक शो कर रही है और कुछ इस तरह की यह रेखा यहाँ पर नजर आ रही है। दोस्तों, अगर एक लंबी सूर्य रेखा किसी व्यक्ति के हाथ में हो तभी उस व्यक्ति को बहुत ज्यादा नेम एंड फेम मिल पाता है। आपको ड्रॉ करके बताना चाहूँगा, अगर यहाँ से कोई रेखा ऐसे शुरू होकर इस माउंट तक पहुँच जाए, इस तरह की लंबी रेखा किसी के भी हाथ में है, तो ऐसे व्यक्ति को बहुत ज्यादा नेम एंड फेम मिलता है, काफी प्रसिद्धि मिलती है। तो यहाँ पर प्रसिद्धि थोड़ी सी कम हो रही है, यश थोड़ा सा कम हो रहा है, क्योंकि यह रेखा ब्रोकन है और यहाँ पर एक से ज्यादा रेखाएं नजर आ रही हैं, तो एक से ज्यादा तरह की क्रिएटिविटीज भी इनके भीतर रहेंगी। यहाँ पर दो रेखाओं का होना यह भी दर्शाता है कि मल्टीटास्किंग टाइप की पर्सनैलिटी रहेगी, थोड़ी सी फोकस में कमी आ जाती है जब एक से ज्यादा रेखाएं सूर्य माउंट के ऊपर हों। ओवरऑल सूर्य माउंट के ऊपर कोई भी नेगेटिव चिन्ह नजर नहीं आ रहा, जो बहुत अच्छी बात है। आगे बात करते हैं इनके शनि माउंट की। सूर्य माउंट की भांति शनि माउंट भी हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है, बहुत ज्यादा उभरा हुआ माउंट इसको हम नहीं कह सकते, फ्लैट टाइप का माउंट यहाँ पर नजर आ रहा है, जिस वजह से लाइफ में काफी मेहनत रहेगी। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि एक लंबी शनि रेखा इनके हाथ में मौजूद है, जिसको हम भाग्य रेखा का नाम भी देते हैं। आपको यहाँ पर दिखलाना चाहूंगा ड्रॉ कर कर, यहां से ही आपको यह रेखा शुरू होती नजर आएगी और तकरीबन यह रेखा इस तरह से लाइफ लाइन से ही जुड़कर यहां तक पहुंचती हुई, और यह जो रेखा है जिसको मैं अभी ड्रॉ कर रहा हूं इसको हम हार्ट लाइन कहते हैं। हार्ट लाइन तक पहुंचती हुई यह रेखा लगभग 60 की एज तक लगातार एक बहुत अच्छी इनकम को दर्शाती है। ऐसे व्यक्ति की इनकम बहुत अच्छी रहती है जिनके हाथ में एक लंबी भाग्य रेखा मौजूद हो। लेकिन ऐसा नहीं है कि अप्स एंड डाउन्स नहीं होते। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ आपको इस तरह की बारीक रेखाएं इनकी इस रेखा को टच करती नजर आएंगी। इस तरह की रेखाएं होने से कुछ अप्स एंड डाउन्स आने की संभावना भी रहती है, क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे यह जो एज रहेगी लगभग यहाँ पर 30 के आसपास की एज, उसके बाद यहाँ पर 37 के आसपास की एज और 45 के आसपास की एज में कुछ फाइनेंशियल लॉसेस होने का भी चांस रहेगा। लेकिन एक लंबी भाग्य रेखा होना व्यक्ति को एक कंफर्ट जोन देता है। ऐसे व्यक्ति कंफर्टेबल लाइफ को एंजॉय कर पाते हैं और लाइफ में लगातार इनकम जनरेट करते रहते हैं। तो यहाँ पर कुछ इस तरह की एक अच्छी भाग्य रेखा इनके हाथ में नजर आ रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके गुरु माउंट को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बृहस्पति माउंट की पोजीशन को। बृहस्पति माउंट के ऊपर आपको एक स्क्वायर का साइन बनता हुआ नजर आ रहा होगा। आपको दिखाना चाहूंगा यहाँ पर ड्रॉ कर कर इस एरिया में आपको एक स्क्वायरिश फॉर्मेशन नजर आएगी। दोस्तों स्क्वायर किसी भी माउंट के ऊपर बने इसके जो रिजल्ट्स होते हैं पॉजिटिव होते हैं, यह हमें प्रोटेक्ट करता है। इस तरह का स्क्वायर अगर किसी व्यक्ति के हाथ पे बनता है तो ऐसे व्यक्ति की लाइफ में शुरू में इनिशियली कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। यहाँ पर जो बृहस्पति माउंट है हमारी फैमिली लाइफ को भी इंडिकेट करता है, तो मैरिड लाइफ में और फैमिली लाइफ में कुछ दिक्कतें आने की संभावना है। लेकिन यह स्क्वायर का चिन्ह यहाँ होना यह दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति इनिशियल प्रॉब्लम्स के बाद उन प्रॉब्लम्स को पार कर जाते हैं और जो इनकी लाइफ है वो सुखद रहती है। तो यहाँ पर यह स्क्वायर का चिन्ह बहुत अच्छे रिजल्ट्स देने वाला माना जाएगा। इस चिन्ह को बहुत ही पॉजिटिव साइन के तौर पर देखा जाता है। ओवरऑल अगर देखा जाए यहाँ पर एक आपको आड़ी रेखा नजर आएगी। इस तरह की आड़ी रेखा को लाइन ऑफ सिंपैथी कहते हैं। एक सिंपैथेटिक टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है और दूसरों की हेल्प करने वाली नेचर, और ऐसे व्यक्ति काफी ज्ञानवान होते हैं जिनके हाथ पर इस तरह के चिन्ह मौजूद हों।
अब बात करते हैं इनके इनकी हार्ट लाइन की। आप देख सकते हैं हार्ट लाइन में कुछ ओवरलैपिंग्स आपको नजर आ रही होंगी, कुछ इस तरह की बारीक रेखाएँ और इस तरह की ओवरलैपिंग्स यहाँ पर नजर आ रही हैं। ओवरऑल हार्ट की लाइन काफी अच्छी है। हार्ट की लाइन यहाँ पर एक अच्छे कर्व में नजर आ रही है जो इंडिकेट करता है केयरिंग टाइप की नेचर को, काफी इमोशनल टाइप की नेचर भी ऐसे व्यक्ति की रह सकती है, लेकिन यहाँ पर इस तरह की ओवरलैपिंग्स का होना बहुत ज्यादा अच्छा नहीं माना जाता। हार्ट की हेल्थ के लिए यह बहुत अच्छा योग नहीं है। ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम ऐसे व्यक्ति को हो सकती है और ऐसे नेटिव को अपनी लाइफ में अपनी हार्ट की हेल्थ का खास ध्यान रखना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड को। माइंड की लाइन को अगर हम देखें तो बहुत अच्छी और लेंथ में माइंड की लाइन नजर आ रही है। बहुत ज्यादा झुकाव भी इस रेखा में नहीं है। इस तरह की माइंड लाइन का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव का माइंड बहुत शार्प रहेगा, काफी अच्छी मेमोरी ऐसे व्यक्ति की रहती है और अपनी इसी क्वालिटी की वजह से लाइफ में तरक्की कर पाते हैं ऐसे व्यक्ति। और खासतौर पर माइंड की लाइन अच्छी हो और साथ ही साथ फेट लाइन भी अच्छी हो तो ऐसा व्यक्ति शार्प माइंडेड तो होता ही है, लेकिन साथ ही साथ भाग्यवान भी होता है। तो यहाँ तक हमने ये क्वालिटीज इनके भीतर देखी। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को। अगर हम इनकी लाइफ लाइन की बात करें तो लाइफ लाइन कुछ एरिया में आगे बढ़कर मर्ज होती नजर आ रही है इनकी फेट लाइन में ही। इस तरह की रेखा होने से व्यक्ति की लाइफ में चेंजेस आना स्वाभाविक रहता है। आप देख सकते हैं यहाँ तक यह रेखा चलकर यहाँ से इस रेखा का साथ लेते हुए आगे बढ़ रही है। यहाँ पर जो एक शिफ्ट नजर आ रहा है आपको, जिसको हम आउटवर्ड शिफ्ट कहते हैं, इस तरह का चेंज अगर हो तो ऐसे व्यक्ति की लगभग 55 के आसपास की एज में आकर लाइफ में चेंजेस आते हैं। ऐसा व्यक्ति एक्सट्रोवर्ट हो जाता है, घर से दूर जा सकता है और लंबी दूरी की यात्राएँ ऐसे व्यक्ति की लाइफ में आ सकती हैं। और जो ये शिफ्ट नजर आ रहा है, इस वजह से घर से दूर जाकर किसी दूसरी स्टेट या कंट्री में बसने की संभावनाएँ भी बढ़ जाती हैं लेटर एज में चलकर। ओवरऑल अगर हम देखें तो यहाँ पर लंबी लाइफ लाइन है, लगभग 80 के आसपास की एज रहने की संभावना रहेंगी। और अगर हम इस रेखा को देखें, इसको मंगल रेखा का नाम दिया जाता है। मंगल रेखा में मौजूद है, थोड़ी सी अग्रेसिव नेचर तो रहेगी, लेकिन यह रेखा होना अपने आप में बहुत पॉजिटिव चिन्ह है। इस तरह की मंगल रेखा अगर हाथ में मौजूद हो तो नेटिव अपनी लाइफ में काफी अच्छी प्रॉपर्टी बनाने में भी कामयाब रहता है। अब बात करते हैं इनके वीनस माउंट की। वीनस माउंट को अगर आप देखोगे तो काफी अच्छा एरिया इस माउंट को मिल पा रहा है। थोड़ा खर्चीला स्वभाव भी इस माउंट की वजह से हो सकता है, लेकिन अगर फिंगर्स आपस में जुड़ी हुई हैं तो मनी मैनेजमेंट अच्छी रहती है। बेशक ऐसे व्यक्ति ब्रांडेड चीजों के शौकीन हो सकते हैं, थोड़ा सा खर्चा ऐसी चीजों पे कर सकते हैं, लेकिन मनी मैनेजमेंट भी अच्छी रहेगी। इस रेखा, इस माउंट के ऊपर ऐसी बारीक रेखाओं का होना ज्यादा अच्छा नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएँ अगर हों तो फैमिली से जुड़ी थोड़ी दिक्कतें रहती हैं। जिस तरह से इनके बृहस्पति माउंट के ऊपर भी स्क्वायर का चिन्ह है, तो इनिशियली आफ्टर मैरिज थोड़ी सी दिक्कतें स्टेबिलिटी में इनकी मैरिड लाइफ में आ सकती हैं। ओवरऑल कोई मेजर प्रॉब्लम यहाँ पर नजर नहीं आ रही। चंद्र माउंट की अगर हम बात करते हैं तो चंद्र माउंट बिल्कुल क्लियर है, कोई भी नेगेटिव चिन्ह इनके मून माउंट के ऊपर नहीं है।
माइंड लाइन बिल्कुल स्टेबल है, जिस वजह से माइंड की स्टेबिलिटी लाइफ लॉन्ग बनी रहेगी। तो दोस्तों, यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।